मोहन राठोर जी हाँ एक ऐसे सिंगर जिनका नाम सभी जानते होंगे और सभी इनके गायन से वाकिफ भी होंगे यूटूब पर इनका गाना रिलीज हुआ जलेबी जो की बहुत ही हीट रहा और लोगों को बहुत पसंद आया बता दे कि यो यो हनी सिंग से लेकर अभिशेक बच्चन सभी इनके गानों के मुरीद हैं और जब इन्होंने जब तु लगावे लूली पिस्ट्रिक गाया गाना तब ही भी कई भूजपूरिया स्टार इनके गानों पे थिरके जब भी गाना गाते चाहे वो बॉली वुट का हो या पंजाबी इंडस्ट्री का हो कोई भी सिलेबरिटी आता तो सबकी पहली पसंद मोहन राठोर ही रहते खेर आपको हम आज क्या बताने वाले हैं जो हमने आज मोहन राठोर पे स्टोरी बनाई है तो अभी हाल ही में एक इंट्रिव्यू दिया है मोहन राठोर ने जिसमें उन्होंने कहा है कि उन्होंने पवन सिंग के साथ फिल्म करकर गलती कर दी क्योंकि पवन सिंग के साथ फिल्म करने के बाद प्रड्यूसर और राइटर ने उनका मिस्यूज किया उस पूरी फिल्म में मोहन राठोर ने ये कहा कि उन्हें पवन सिंग के पीछे पीछे बस घुमाया गया और कुछ नहीं किया गया उस फिल्म को करने का मलाल आज भी प्रिंगर हैं उन्होंने अपना काम किया पैसा लिया और चले गए वो मेरी बारे में क्यों सोचेंगे जब रिपोर्टर नहीं ये पूछा कि क्या आपने अपनी परिशानी की वज़े जो की आपको जिस तरह फिल्म में लिया गया जिस तरह से रोल दिया गया आपको उतवर नें यह कहा कि मैंने उनके साथ ये समस्या शेयर तो नहीं कि लेकिन उनका काम जो था उन्हों किया और वह चले गए यानि कि इस इस यहां पर मोहन रातर का यह चιαन onboard वी आक्टिंग की फिल्म में जो करना था box आ और पैसे लिएング चले गए मैं उसे क्यूं कहने जाओं सारे बातों के बाद जब मोहन राठोर से ये पुछा गया कि क्या अब आपको एक्टिंग में दुबारा कदम रखना है या आप अपने आपको एक्टर मटेरियल समझते हैं जिस तरह से भूझपुरी इंडस्ट्री के तीनों सुपस्टार गायक और नायक हैं कमेंट करके जरूर बताईएगा